इफ 2 इज एड़ेट तो दे नियुमिलेटर ओफ ए फ्रेक्शन इट रिडूस तो वन इस सब्ट्रेक्टेड फ्रॉम दे इन दे इन दे फ्रेक्शन तो हमें फ्रेक्शन पता कर नहीं है तो फ्रेक्शन के अंदर हम लोग नियुमिलेटर की जिगा मानेंगे एक्स और जो अपना डियुमिलेटर होगा वो होगा वाई तो एक्स अपॉन वाई ये फ्रेक्शन है जहांपे एक्स क्या है नियुमिलेटर और वाई क्या है दियुमिलेटर अब अकोर्डिंग टो क्यों 2 is added to the numerator, numerator x है, तो x में add करेंगे कितना 2, it's reduced to 1 upon 2, यानि y जो denominator है, उसमें कुछ भी नहीं करना, उसमें कुछ भी change नहीं करेंगे, तो जो fraction है, वो कितनी हो जाएगी, 1 upon 2, fraction हो गई 1 upon 2, अब इससे solve कर लेंगे, cross multiply करेंगे, 2 multiply होगा किससे, x plus 2 से, यानि कि numerator से, और y इधर 1 से multiply होगा, तो y आजाएगा, तो इसको solve कर लेंगे, तो यह होजाएगा, 2x, 2 multiply होगा, x से 2x, और 2 से multiply होगा, तो 2 to 4, equal to y, यह अपनी first equation आगई, y equal to 2x plus 4, if 1 is subtracted from the denominator, यानि numerator में कुछ भी change नहीं करना है इस बात, और जो denominator है, denominator में क्या करना है, subtract करना है कितना 1, तो denominator है y, y में से subtract करेंगे कितना 1, it reduce to 1 upon 3, तो जो fraction है, वो कितनी होजाएगी, 1 upon 3, इसे भी solve कर लेते हैं, 3 multiply होगा x से, तो 3x और y minus 1 multiply होगा 1 से, तो y minus 1 ही रहेगा, फिर आगे आप इसमें देखते हैं, कि 3x equal to y अपने पास आगया, तो y की value अपने पास है कितनी, 2x plus 4, यह y की जिगा हमने लिखती है, minus 1 है, तो minus 1, तो अपने पास से 3x, 2x को transpose करेंगे, minus 2x हो जाएगा, 4 minus 1 कितना होगा 3, 3x minus 2x होगया x, x equal to 3, यानि कि जो अपना numerator है, numerator कितना आगया 3, बात करते हैं denominator की, तो y है अपना denominator, तो y equal to क्या है, 2x, तो 2 into x की जिगे लिखेंगे 3, plus में 4, तो 3 to 6, 6 और 4 कितना होगा 10, तो y की जो value आगई वो है 10, तो अपने जो fraction थी, fraction थी x upon y, तो x है 3, और y है 10, तो 3 upon 10, यह अपनी जो fraction है, उसका answer आगया, तो यह था answer, अब इसको check कैसे करें, तो check करने का simple सा तरीका है, इसमें value put करेंगे, और check करेंगे कि जो answer है, इसमें भी कर सकते हैं, चाहिए इसमें भी कर सकते हैं, तो x plus 2, तो 3 plus 2 कितना होगा 5, 5 upon y, y कितना है 10, इसको solve करेंगे तो 5, 1 जा 5, 5, 2 जा 10, 1 upon 2 आ जाए न, इस तरीके से हम अपना answer चेक कर सकते हैं, तो उमीद है, वीडियो अज़े से समझ में आगया होगा, तो like जरूर करें, चेनल को subscribe करें, मिलेंगे next वीडियो में, thank you,